Hello students, question number 12 discuss करेंगे। देखो क्या कह रहा है, सेम है, इंटीग्रल करना है आपको डॉट डी एक्स। तो देखो इन दोनों वैल्यूज में मुझे देखकर कुछ हिंट लगा। क्या, सबसे पहले नीचे वाले डिनोमिनेटर को देखो। सर मुझे डिनोमिनेटर देख के लगा वन प्लस कॉस का मुझे फॉर्मूला पता है two cos square x by two. ये फॉर्मूला होता है, मैं कई बार डिस्कस करा चुका, मैं वापस इसको क्रॉस नहीं करूंगा, मैं डायरेक्टली लिखूंगा वन प्लस कॉस एक्स का two cos square x by two होता है। ठीक है सर, साइन स्क्वायर का ऐसी फॉर्म में लिखना चाहिए तभी आपस में कुछ ना कुछ रिलेशन बनेगा भाई। आगे समझ, क्यों देखो इसका फंक्शन एक्स है, इसका एक्स बाय टू है, तो ऐसा वैल्यू को इसमें फंक्शन सेम है और आपस में कट सके। तो आपको पता होगा एक formula sine two x equals to two sine x और कॉस एक्स। अगर इस फंक्शन को मैं हाफ कर दूं ऐसे ऐसे और ऐसे, तो sine x equals to two sine x by two cos x by two. यहां पर मैं होल स्क्वायर लगा दूं तो यहां पर भी होल स्क्वायर लग जाएगा। इस होल स्क्वायर का मतलब क्या होता है, साइन स्क्वायर एक्स ही होता है, चाहे साइन एक्स के ऊपर स्क्वायर लगाओ चाहे साइन स्क्वायर एक्स लिखो, एक ही बात है। तो साइन स्क्वायर एक्स का फॉर्मूला बन गया ये रहा, क्या है ये two x by two cos और इसका होल स्क्वायर। आया कुछ समझ में? बिल्कुल सर आ तो गया। इसका करो फोर हो गया ये, sine square x by two हो गया ये, cos square x by two, भैया स्क्वायर तीनों पे लगेगा ना। नीचे देखो two cos square x by two dot d x, two से फोर कटा टू टाइम, कॉस स्क्वायर से कॉस स्क्वायर कट गया, टू तो बाहर निकल दिया मैंने, बचा के अंदर टू डॉट डी एक्स। अब बताओ यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? सर यहाँ तक समझ में आ गया। अब sine square x by two आ गया सर, अब क्या करें, अब इसका भी फॉर्मूला होता है आपके पास, क्या फिर से वही लिखूंगा मैं फॉर्मूला, कौन सी वाले फॉर्म में, two cos square x by two था, उसी प्रकार से उसी तरीके से two sine square x by two का फॉर्मूला क्या हो जाता है, one minus cos x equals to sine square x by two. Formulas याद रखना बहुत आसान है। देखो सिंपल फॉर्मूला होता है आपके पास, कौन सा वाला होता है, कॉस टू एक्स का, इसका फॉर्मूला होता है one minus two sine square x. अगर यहाँ पे टू लग जाएगा तो यहाँ पर भी टू लग जाएगा, तो ये कैंसिल होकर यहाँ पर कॉस एक्स बचेगा और one minus two sine square x by two. ये इसको वहाँ भेजेंगे, इसको वहाँ भेजेंगे, तो two sine square x by two का formula one minus cos x. ऐसे आसान है, ज़्यादा नहीं है, हो जाएगा आपको याद। तो इस टू को मैं अंदर ही मान लेता हूँ अब, है ना, एक मिनट रुको। अब आप डायरेक्टली इस पूरे की वैल्यू यहाँ पर क्या लिख सकते हो, वन माइनस कॉस एक्स लिख सकते हो। अब इन दोनों का इंटीग्रेशन अलग अलग हो सकता है, one dot d x minus cos x dot d x. अब वन का इंटीग्रेशन करेंगे तो एक्स आएगा और कॉस एक्स का करेंगे तो कितना आएगा अपने पास सर, कॉस एक्स का करेंगे तो साइन एक्स, ये लो आ गया आंसर। हुआ क्लियर? ये हो गया ट्वेल्व। देखो कितने आसान है, बस ट्रिग्नोमेट्री के आपको फॉर्मूलाज रटे हुए होने चाहिए अच्छे से, जितना अच्छे, मतलब इसलिए बता रहा है मैथ्स के अंदर के बैकलॉग्स अच्छा क्लियर होना चाहिए। बैकलॉग का मतलब है पीछे के चैप्टर अच्छे क्लियर होने चाहिए ताकि आगे के चैप्टर में उनका जो भी माइनर यूजेस वगैरह आएंगे तो आपको आसान लगेंगे, ठीक है। और जितना पीछे के चैप्टर्स आप भूलते जाएंगे या उनको वीकली ट्रेन रखेंगे तो मान के चलो आगे के चैप्टर भी आपके उतने ही ज्यादा कमजोर रहेंगे। आया समझ में? ठीक है, तो I hope आपको मेरी बात समझ में आई होगी। आपने पीछे के चैप्टर है उनको स्ट्रॉन्ग करो सबसे पहले, फिर आप आगे के चैप्टर पर कमांड बना सकते हो। ये हो गया क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कंप्लीटेड।